नमस्कार न्यूज एंसियार में आप सभी का स्वागत है मेदिशा से इन तो चलिए बढ़ते हैं खबरों की और पहले बात करते हैं बल्लब गड़ शहर की कोरोना जैसी महामारी की बात करें तो ये पूरे देश में अपने चरम सीमा पर पहुंच रही है वहीं जो लोग दिहारी मजदूर वाले हैं वो कमपनियों में काम करते हैं कोरोना वाइरस के चलते कमपनियां नहीं पहुंच पा रहे हैं उन लोगों को कुछ नीजी संस्थाई उनकी मदद करने के लिए आ गया रही है आपको पताते कि ऐसे में सेनी समाज के समाज से भी राजू सेन भी लोगों की मदद कर रही है आज राजू सेन भललबगड विधायक मूलचंद शर्मा के ऑफिस महचे वहाँ जाकर उन्होंने सेम रिलीफ फंट में अपने सेन समाज की ओर से 50,000 का चेक मूलचंद शर्माजी को दिया वहीं मूलचंद शर्माजी ने उनका धन्यवाद भी किया और हमारे समवाद दाता संदीब चोहतरी से जब उन्होंने बाचीत की तो उन्होंने बताया कि ये बहुत ही अच्छा काम है और समाज के हर जिम्मेदार आदमी को देश की मदद करने के लिए आगया आना चाहिए और उन्होंने ठीके खुलने की बात को आगे रखे हुए सहा कि सोशल डिस्टेंसिंग का पूरा ध्यान दिया जा रहा है सोशल डिस्टेंसिंग के चेर्मेन मूलचंद शर्माज उन्होंने बताया कि वे कोरोना जैसी महामारी को आगे नहीं बढ़ने देंगे और भी कुछ कर रहे कि आएगी खाली अच्छाएगी दिया है इस से पहले सर्जी चार-पांस देर भंधारा कट चुके हैं जैसे लोगों को घर घर जागे खाना खिलाया है और रासन भी पहुंचाया है दस वीस तीस आद मिन के यहां पर जैसे भी जरूर समझिये घर उप करनी चाहिए जो भी संभब हो सके जो भी जिस लाइक मुनासेवायात में वो मदद करने चाहिए यह कोरणा स्यम्जी फंड में जो सेंसमाज में दिया है और यह समाज वह समाजे जब आगे बढ़ता है तो यह समझो तो आम आदमी का उबदार होता है और मैं इस समाज के लोगों को बढ़ाई देना क्याता हूं जावा नजार में तो अच्छे अगर हम हैं तो सब कुछ है हम नहीं तो तुछ पिर नहीं है तुछ पिर नहीं है और सबी कि उनके सभी से जब से लोगों का बहुत पहुत अभाई करता हूं में के मिल्क्री जो भी तुछ नहीं पर निक्ते साथी है रहे हैं एक सावाल हो बदायक साब जी जैसे की ठेके खुल गए हैं आप जाने ते कि छे तारीक से ठेके खुल गए हैं इसके हम आगा सो पूरी जाने ठेके खुले अधिके शराफ भी ने खतम भी होंगों की तरह देश्या पूरी नियम की पालना करांगें और जो गिल्टी मंत्री आदर्निय उप्रजान की नहीं इनलों की जो कानून नियम उसकी पालना कराना धर्म भी है हमारा कब तक हुए